भारत की वित्तमंत्री निर्मला सीतारमन ने देश का बजट पेश किया इसमें सबसे ज़्यादा ध्यान रच्छा बजट ने खीचा है भारत ने इस साल रच्छा बजट के लिए 84 बिलियन डॉलर का एमाउंट रखा है जो वाकई में बहुत कम है चीन जैसे देशों के रच् जो परतमान में बढ़कर 54 बिलियन डॉलर के करीब पहुच चुका है अगर हम आपको, चीन के रच्छा बजट बजट के बारे में आपको बताएं तो, चीन का रच्छा बजट 300 बिलियन डॉलर के आसपास है कई जगह तो ये तक आ गया है कि चीन अपना रच्छा बजट नोसकते हैं कि चीन के मुकाबले भारत कहां पर टिकता है है चीन अपने इस बजट के वजए से अमेरिका को टक्कर दे रहा है चीन ने अपने से ना ओर बढ़ रही है वहीं हम लोग राफएल और अमेरिका के फ्ट्वंटीवन के गुडगान गाने में जुटे हैं अगर आप फिफ्ट जनरेशन फाटर जट के बारे में नहीं जानते तो आपको बता दें ये एक ऐसी टेकनलोजी है जिसे कोई भी रडार पकर नहीं सकता अगर सामान सब्दों में आपको बताएं तो अगर ये विमान राजधानी दिल्ली क ये उपर उड़ रहा हो तो भारत सरकार को इसकी भनक तक नहीं लगेगी अब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये टेकनलोजी कितनी घातक है चीन के पास इस तरह के 200 से ज्यादा विमान है और भारत अभी भी इस तकनिकी के आसपास भी नहीं है दोस्तों आप लोग